Hello friends, welcome you all at Bankers Link YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो एक RBI का नया सर्कुलर जारी हुआ है regarding domestic systematically important banks, जिसको हम शॉर्ट में D-SIBs भी बोलते हैं। ये वो बैंक्स की लिस्ट होती है जो RBI जारी करता है हर साल, जो कि डोमेस्टिकली बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर ये बैंक फेल हो जाते हैं किसी केस में तो बहुत बड़ी इकोनॉमिक क्राइसिस हो सकती है इंडिया में। तो फिलहाल जो लेटेस्ट लिस्ट है 2020 की जो रिलीज़ की है RBI ने, उसमें एसबीआई, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक, तीन बैंकों को RBI ने डोमेस्टिकली सिस्टमिकली इम्पोर्टेंट बैंक माना है और इनको इस कैटेगरी में आने के लिए कुछ एक्स्ट्रा कैपिटल की रिक्वायरमेंट भी होती है, जो कि इनको अदर देन जो इनका common equity tier one requirement होता है उसके एडिशनल इनको करना होता है, जो कि फ़िलहाल अभी है आपका as per Basel, Basel three guideline, वो है आपका आठ परसेंट। तो इस आठ परसेंट के अलावा भी इनको ये एक परसेंट से लेके पॉइंट टू परसेंट तक एडिशनल कैपिटल रिक्वायरमेंट होता है according to Basel three norms. जैसे जो इसकी पांच बकेट होती हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, जो जितना ऊपर जाएगा वो उतना ही सिस्टमेटिकली इम्पोर्टेंट बैंक है फॉर इंडिया। तो सबसे पहले पांचवी बकेट में इसमें कोई भी नहीं है, फोर्थ में भी नहीं है, थ्री में है एसबीआई। तो जो एसबीआई है उसको आठ परसेंट तो कैपिटल रिक्वायरमेंट है ही एज पर बेसल थ्री, प्लस इसको एडिशनल पॉइंट सिक्स परसेंट और करना होगा, क्योंकि ये RBI ने, अ, इसको डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इम्पोर्टेंट बैंक माना है इसलिए। फिर जो दूसरी बकेट है उसमें कोई भी बैंक नहीं है फिलहाल, और जो इसकी पहली बकेट है यानी कि एंट्री लेवल है, वहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक है। शुरुआत में जब ये लिस्ट जारी होती थी दो हज़ार पंद्रह चौदह से, तो उसमें केवल एसबीआई और एचडीएफसी बैंक को ही इस कैटेगरी में रखता था RBI, लेकिन रिसेंटली आईसीआईसीआई बैंक को भी उसने रखना शुरू किया है for the importance of our economy. D S I B का जो फ्रेमवर्क है उसमें जो RBI है हर साल एक लिस्ट जारी करता है, उसके नाम जारी करता है बैंक्स के, जो कि डोमेस्टिकली बहुत ही इम्पोर्टेंट है इंडिया के लिए, जो कि स्टार्ट हुई थी दो हज़ार पंद्रह से, और जो भी अप्रोप्रिएट बैंक्स हैं उनको ये अप्रोप्रिएट बकेट में रखता है depending upon their systematic इम्पोर्टेंस स्कोर्स। जो ये स्कोर्स होते हैं उनके बेसिस पर RBI इनको पहली बकेट, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी में रखता है। फिर एक दूसरा भी इसमें होता है जिसमें अभी कोई बैंक फिलहाल है नहीं, उसको हम बोलते हैं ग्लोबल सिस्टमिकली Important Banks, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं जी एस आई बी। अब बात करते हैं जो पर्टिकुलर बैंक्स हैं उनको क्यों RBI ने इस पर्टिकुलर बकेट में रखा है। जैसे कि एस बी आई को उसने रखा है बकेट नंबर थ्री में। तो देखा जाए तो इंडिया में जो मार्केट शेयर है वो एस बी आई का सबसे ज़्यादा है। फिर दूसरे नंबर पर आता है एच डी एफ सी और तीसरे नंबर पर आता है आई सी आई सी आई बैंक, और इन तीनों को रखा है RBI ने बकेट नंबर एक में। तो इस तरह का जो बैंकों का मार्केट शेयर है तो उस तरह से ये list है। उसके बाद आता है P N B, Axis bank, bank of Baroda, Canara bank, bank of India. इस तरह से देखा जाए तो ये बैंकों की रैंकिंग है based upon their market share, business share in total banking businesses. Friends, thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।